हाल ही में Institute for Economics and Peace ने ग्लोबल पीस इंडेक्स 2022 जारी किया है। तो आज इस वीडियो में समझेंगे कि आखिरकार किस आधार पर यह तय किया जाता है कि वर्ल्ड की कौन सी कंट्री सबसे ज़्यादा शांत है और कौन सी कंट्री सबसे ज़्यादा अशांत है। और ये भी जानेंगे कि 2022 में किन देशों ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया है और किन देशों का परफॉर्मेंस सबसे बुरा रहा है। इसके अलावा हम इंडिया की रैंकिंग और इंडिया के पड़ोसी देशों की भी रैंकिंग जानने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर समझ लीजिए कि जो ये रैंकिंग है उसको हम एक स्कोर में तब्दील कर देते हैं। तो आप देखें ये स्केल आपको देखने को मिलेगी, अलग-अलग इधर पे आपको कलर वेरिएशन देखने को मिलेंगे। तो यदि किसी इधर से आप वर्ल्ड मैप में देखें तो यदि वहाँ पास डार्क ग्रीन है तो मतलब आप कह सकते हैं कि वहाँ पास सबसे ज़्यादा शांति है। लाइट ग्रीन है तो मतलब थोड़ा शांति कम हो गई, और यदि येलो कलर का है तो मतलब उधर पे मीडियम लेवल है पीस का, मतलब ना ज़्यादा वो शांत है ना ज़्यादा अशांत है। लो में आप देखें तो अशांति बढ़ेगी धीरे धीरे, और वेरी लो में मतलब जो रेड जोन वाली कंट्रीज़ हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा अशांति है, और कुछ ऐसी भी कंट्रीज़ हैं जिनको इंक्लूड नहीं किया गया है। तो इस बार के इंडेक्स में लगभग 163 कंट्रीज़ को इंक्लूड किया गया है। तो आप इधर पे नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका की कंडीशन देखें तो ये एक तरीके से अच्छी कंडीशन है इनकी। इधर पे आपको कोई भी रेड जोन की कंट्री देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन यदि आप यहाँ पास देखें अफ्रीका में या फिर एशिया में तो कुछ कंट्रीज रेड जोन में भी हैं, इंक्लूडिंग रसिया, अफगानिस्तान और बहुत सी अफ्रीका की कंट्रीज रेड जोन में हैं। मतलब यहाँ पे सबसे ज़्यादा अशांति आपको देखने को मिलेगी। तो इस इंडेक्स में लगभग 90 कंट्रीज़ ने परफॉर्मेंस अपना सुधारा है और 71 कंट्रीज़ का परफॉर्मेंस घटा है। अब हम समझ लेते हैं कि आखिरकार किस आधार पर Institute for Economics and Peace ये डिसाइड करता है कि किसी भी कंट्री में सबसे ज़्यादा पीस है और किसी भी कंट्री में सबसे कम पीस है। तो ये बहुत से इंडिकेटर्स हैं जिसको हम वन बाई वन समझ लेते हैं। तो पहला इंडिकेटर जो है वो क्या है कि वेल फंक्शनिंग गवर्नमेंट, मतलब जो वहाँ की गवर्नमेंट है बहुत ही अच्छे से काम कर रही है, लोगों के वेलफेयर के लिए काम कर रही है। फिर क्या है, लो लेवल ऑफ करप्शन, जो भ्रष्टाचार है वो बहुत ही जितना ज़्यादा कम होगा उस कंट्री में पीस उतनी ही ज़्यादा रहेगी। फिर है acceptance of rights of the others, मतलब लोगों को अपने अधिकारों के प्रति तो जागरूक होना है लेकिन दूसरे के अधिकारों का भी आपको सम्मान करना है। फिर क्या है, फ्री फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन, सूचना का आदान प्रदान आसानी से होगा किन्हीं भी दो व्यक्तियों के बीच में, दो इंस्टीट्यूशन के बीच में, तो आप कह सकते हैं उस कंट्री में पीस ज़्यादा है। फिर क्या है, साउंड बिजनेस एनवायरनमेंट, बहुत से लोगों को अपने व्यापार करने में सुविधा हो तो आप कह सकते हैं उस कंट्री में पीस पर्याप्त मात्रा में है। फिर है high level of human capital, मतलब लोगों की जो पर कैपिटा इनकम है वो ज़्यादा हो, तो यदि आप कहेंगे कि पर कैपिटा इनकम ज़्यादा है तो लोगों को जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो बढ़ेगा और वो उसके कारण क्या आएगी, उधर पे शांति आएगी। इसके बाद क्या होना चाहिए, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज, मतलब जो संसाधन है वो लोगों के बीच में बराबर वितरित हों, मतलब जो गरीब और अमीर के बीच की जो खाई होती है वो कम से कम हो, और आप समझिए रिसोर्सेज बराबर डिस्ट्रीब्यूटेड होंगे तो आप कह सकते हैं उस कंट्री में पर्याप्त मात्रा में पीस रहेगी। फिर है गुड रिलेशंस विथ नेबर्स, पड़ोसी देश का जितने अच्छे संबंध होंगे तो सीधी सी बात है उस देश में उतनी ज़्यादा शांति होने की संभावना रहेगी। नहीं तो यदि पड़ोसी देश यदि लड़ रहा है तो फिर शांति नहीं रहेगी। जैसे आप प्रेजेंट में आप देखें रूस और यूक्रेन के बीच में, तो इस बार दोनों की ही रैंकिंग में गिरावट आई है। अब हम जान लेते हैं कि इस बार किन कंट्रीज़ की रैंकिंग अच्छी है और किन कंट्रीज़ की रैंकिंग बेकार है। तो इधर पे आप देखें ये ग्रीन कलर से मतलब इनकी रैंकिंग अच्छी है। तो पहले स्थान पर है आइसलैंड, और इस सन 2008 से ही लगातार पहले स्थान पर आ रहा है। दूसरे स्थान पर है न्यूजीलैंड, तीसरे पर आयरलैंड, चौथे पर डेनमार्क, पांचवें पर ऑस्ट्रिया, छठवें पर पुर्तगाल, सातवें पर स्लोवेनिया, आठवें पर चेक रिपब्लिक, नौवें पर सिंगापुर, दसवें पर जापान, ग्यारहवें पर स्विट्जरलैंड, बारहवें पर कनाडा, तेरहवें पर हंगरी, चौदहवें पर फिनलैंड और पंद्रहवें पर क्रोएशिया। तो ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ पर शांति सबसे ज़्यादा अच्छी है। इसका मतलब क्या हुआ कि इन कंट्रीज़ ने इन इंडिकेटर्स पर बहुत अच्छे से काम किया हुआ है। अब कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जिनकी रैंकिंग सबसे कम है। तो आप देखें सबसे कम जो परफॉर्मेंस है वो है अफगानिस्तान की। 163 कंट्रीज में इसको सबसे लोवेस्ट रैंकिंग दी गई है। और फिर आप देखें दूसरे पर यमन, फिर सीरिया, रसिया। रसिया की रैंकिंग देखिए 5 पॉइंट घट गई है। और घटी क्यों है? क्योंकि रसिया का यूक्रेन के साथ युद्ध चल रहा है। तो और यूक्रेन की रैंकिंग आप देखिए 17 पॉइंट घट गई है। तो किन्हीं भी दो देशों के बीच जब युद्ध होगा तो सीधी सी बात है वहां पास अशांति आएगी और उनकी रैंकिंग इस लिस्ट में घटेगी। फिर देखें साउथ सूडान की भी कंडीशन ज़्यादा सही नहीं है। फिर जो कांगो है, इराक है, सोमालिया है, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक कंट्रीज़ है, सूडान है, यूक्रेन है, नॉर्थ कोरिया है, लीबिया है, माली है, तो ये ऐसी कंट्रीज़ हैं जिनकी इस इंडेक्स में रैंकिंग बहुत ही ज़्यादा कम है। अब हम बात कर लेते हैं कुछ रीजन्स की जो इस इंडेक्स में तय किए गए हैं। तो 9 रीजन्स बनाए गए हैं और 9 में से 4 ऐसे रीजन्स हैं जिनमें की परफॉर्मेंस घटी हुई है। तो आप देखें जो रेड से इनकी परफॉर्मेंस घटी हुई है और जो इधर पे आप देखें ग्रीन इंडिकेटर है मतलब उनकी परफॉर्मेंस सुधार आया है। तो सबसे अच्छी परफॉर्मेंस रही है यूरोपियन रीजन्स की। आप देखें यहाँ पर जो टॉप 10 कंट्रीज हैं उनमें से 7 कंट्रीज यूरोप की है। आप किसको छोड़ दें, न्यूजीलैंड को छोड़ दीजिए और इधर पे सिंगापुर एंड जापान को, तो बाकी जो 7 कंट्रीज बची वो पूरी की पूरी यूरोप की हैं। तो आप समझ सकते हैं टॉप 10 में से 7 कंट्रीज कहाँ की हैं, यूरोप की। तो यूरोप ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया है। दूसरे स्थान पर है एशिया पैसिफिक, तीसरे पर है नॉर्थ अमेरिका, चौथे पर है Central American and Caribbean countries, फिर है साउथ अमेरिका, नेक्स्ट है रसिया और यूरेशिया वाला रीजन, फिर है सब सहारन अफ्रीका, फिर है साउथ एशिया, इसी में इंडिया और इंडिया के पड़ोसी देश आ जाते हैं, और फिर है Middle East and North Africa, जिसकी परफॉर्मेंस सबसे ज़्यादा बेकार है। तो हम थोड़ा देख लेते हैं अब साउथ एशिया को, जिसमें इंडिया और इंडिया के पड़ोसी देश आ जाएंगे। तो आप देखें साउथ एशिया में सबसे अच्छी जो रैंकिंग है वो है भूटान की, दूसरे में अच्छा परफॉर्म किया है नेपाल ने, फिर श्रीलंका। अभी श्रीलंका में जो क्राइसिस है उसको इंक्लूड नहीं किया गया है। अब जब 2023 की रैंकिंग आएगी तो हो सकता है श्रीलंका की रैंकिंग और ज़्यादा घट जाए, क्योंकि अभी उधर पे क्राइसिस है तो उधर पे आप कह सकते हैं अशांति बनी हुई है। लेकिन ये 2021 के डाटे के आधार पर बनाई गई है, तो इसलिए इधर पे रैंकिंग अभी ठीक ठाक आपको देखने को मिल रही है। फिर बांग्लादेश की स्थिति सही है। फिर इंडिया की आप देखें, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। इस बार इंडिया की रैंकिंग है 135 और इंडिया ने पिछले बार की तुलना में 3 पॉइंट का सुधार किया हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं उन कंट्रीज़ की जिनने सबसे अच्छा परफॉर्म किया है और जिनके परफॉर्मेंस में एक तरीके से गिरावट आई है। तो यदि हम बात करें कि किनने सबसे अच्छा परफॉर्म किया है, तो पहले पर है लीबिया, दूसरे पर इजिप्ट, तीसरे पर सऊदी अरेबिया, चौथे पर फिलीपींस और पांचवें पर अल्जीरिया। और बात यदि हम करें कि इंडेक्स में सबसे ज़्यादा गिरावट किस देशों में आई है, तो मैंने अभी बताया वो है यूक्रेन, 17 पॉइंट्स की इसमें गिरावट आ गई है। दूसरे पर गिनिया, फिर है बुर्किना फासो, फिर है रसिया, 5 पॉइंट्स की गिरावट आई है, फिर है हेती।